नमस्कार दोस्तों मैं नवीन नभारताइम्स डाट कॉम में आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों वैदिक जोतिश में बुद्ध को बुद्धी ग्यान ताल के क्षमता गणित तकनिगी शेत्र आदि का कारक माना जाता है इसलिए कुंडली में इसकी श्तिति का बहतर होना बहुत ज़रूरी होता है बुद्ध के कुंडली में मजबूत होने से व्यक्ति हर शेत्र में सफलता प्राप्त करता है ऐसे में आधे पने इस वीडियों में हम आपको बताने जा रहे हैं कि कुंडली में बुद्ध की कौन सी स्थितिया हैं जिससे व्यक्ति को गणित और तकनीकी शेत्र में सफलता प्राप्त होती है दोस्तों जियोतिश में कुंडली के पंचम भाव को शिक्षा का भाव भी कहा जाता है इस भाव में यदि बुद्ध ग्रह शुबवस्ता में हो यानि स्वराशी में हो या मित्र राशी में हो तो व्यक्ति को गणितिय विशेयों और तकनीकी शेत्र में सफलता प्राप्त होत प्राप्त होती है। आपको बता दें कि कन्या और मिथुन बुद्ध की अपनी राशिया है। सिर्फ यही नहीं यदि बुद्ध पंचम भाव के स्वामी है। यानि कि आपकी कुंडली में यदि पंचम भाव में 6 या 3 लिखा हुआ है। और इन राशियों का स्वामी बुद्ध केंद्र में अपनी मित्र राशि में बैठा है। तब भी व्यक्ति की पकड़ तकनीकी और गनितियक शेत्र में अच्छे होती है। बुद्ध का प्रथम भाव में अपनी राशि में विराजमान होना भी बहुत शुब माना जाता है। प्रथम भाव आपकी आत्मा का भाव कहा जाता है, इसलिए इस भाव में बैठा बुद्ध व्यक्ति को लॉजिकल माइन वाला बनाता है। ऐसे लोग अच्छे कारोगबारी भी सिद्ध होते हैं और गडित विज्ञान जैसे विशयों में भी ऐसे लोगों को महारत हासिल होती है। कुंडली में बुद्ध अगर सूरी के साथ यूति करे और उस पर किसी भी पाप ग्रह यानी शनी मंगल राहु की तुकी द्रिष्टि ना हो तब भी व्यक्ति को जीवन में सफलता प्राप्त होती है। ऐसे लोगों के पास स्तारकिक बुद्ध के साथ जवर्दस्त उर्जा भी होती है। यही खुबियां इनको तकनिकी और गनित्यक शेत्रों में सफलता दिलाती है। तो दोस्तों आप भी अपनी कुंडली में देखकर अब पता कर सकते हैं कि आपकी कुंडली में बुद्ध की स्तिति कैसी है।